आपकी किस्मत सिर्फ और सिर्फ आपके अपने हाथ में है पूरी तरह से आपके अपने हाथ में है और किसी के हाथ में नहीं है किते लोग मानते हैं यह बात सच है? सब मानते हैं सब जूटें काप जूट बोल रहे हैं, काँ मानते हैं, अम बाते तो कुछ और करते हैं, उसकी किसमत अच्छी है, मेरी किसमत बुरी है, अरे मेरे साथ ये क्यों हो गया, मेरे साथ में वो क्यों हो गया, ऐसा क्यों हो रहा है, वैसा क्यों हो रहा है, ये चीज बदल क्यों नहीं रही है, मै इसरी तरफ उनी फ्लाट्स के सामने एक बहुत बड़ा बंगला है, a huge house, बहुत बड़ा, वहाँ पर एक बिलेनेर का बच्चा रहता है, मतलब के आरब पती, खरब पती आदमी है, उसका बच्चा है, तो जब उस रड़क के बीच में खड़े होकर के, हम इधर देखते हैं उ सामने एक शौफर है, पीछे वो मज़े से बैठा हुआ है, और स्कूल जा रहा है अपना स्टाइल में, तो सब के माइंड में क्या आएगा एक दम से देखते ही, कि हाँ देखो इसकी किसमत कितनी अच्छी है, इसकी किसमत कितनी बुरी है, अब रियालिटी को देखते है, अब रियालिटी क्या है, उसको जड़ा पकड़ते हैं, यह जो बच्चा है, बिलेनेर का, उसका जो घर है बड़ा सा, उसमें एक बट बड़ी बैलकिनी है, वहाँ पर आकर के खड़ा हो जाता है, डेली शाम को, दो तीन घंटे के ले, और उस बैलकिनी में खड़े हो करके बहार बच्चों को खेलते हुए देखता है, और वो जो दूसरा बच्चा है, जिसको हम सोच रहेते हैं कि जिसकी किसमत खराब है, वो क्या करता है डेली शाम को, दो से तीन घंटे, उसके जो अपार्टमेंट्स हैं, उसके साथ में छूटी सी गली है, जहां पर डेली शाम को 10-15 बच्चे खटे हो जाते हैं, और कभी पकड़ाई खेलते हैं, कभी पिट्थू खेलते हैं, कभी क्रिकेट खेलते हैं, कभी फुटबॉल खेलते हैं, कुछ न कुछ खेलते हैं, और ये जो बच्चा है, जिसकी किसमत अच्छी है, ऐसा दुनिया को लग रहा है, वो व नंबर एक, नंबर दो, security issues है, नंबर तीन, उसको कहा गया है कि आपको घर में ही रहना है, बार जाना अलाउड नहीं है, इस तरहे की बहुत सारी restrictions है उसके उपर, वो नहीं जा सकता, उसका मन बहुत है जाने का, बोलता है, लेकिन गर वाले मना कर देता है, तो वो क्या करता है, डेली शाम को आपर खड़े हो करके उन बच्चों को खेलते वे देखता है, और कोई नहीं देख पा रहा, लेकिन रोज, उसकी आँखों के अंदर, पानी होता है, बच्चे के नजर से दुनिया को देखने की कोशिश करो, अपनी नजर से नहीं, जब इस बढ़े हो जाते हैं आठी पैसा ही सबकुछ होता है, पैसा औपैसा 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 औछ औज से क्या लेना देना है, सोचो बच्चे की जिंदगी में सबसे बड़ी चीज क्या है पैसा या खेल खेल और वह उससे चीन लिया गया उसके पापा के पास उसके लिए टाइम नहीं है मम्मी अपना किटी पाटी में बिजी है इसमें कोई कोई डॉट वाली बात यह नहीं है जैसे इसे पैसा आता है आपने याभी चेंज होता चला जाता है ताइम का है भाई बच्चो के ले तो उस बच्चे के बच्चे के बच्चा कि अपने से 50-50 साल बड़े आद्मियों के साथ में जा कर कि खेलता रहे घर के अंधरी गर जितना मर्धी बढ़ा हो क्या उसको मज़ा आएगा खुशी च चाहिए उसके पास खेल नहीं है उसके पास में माबाप नहीं है उसके पास खिलोने बहुत हैं, उसके घर में एक कमरा है जो पूरा पूरा खिलोनों से भरा हुआ है, हजारों खिलोने हैं, और उस मिड्ल क्लास वाले बच्चे के पास में सिर्फ चार खिलोने हैं, लेकिन उन चार खिलोनों का उस बच्चे में क्रेज है, उसमें इन हजारों ट्विस्स ले करके आते हैं, वो जो बच्चा है middle class background का, वो भी बीच बीच में, वो उस बड़े घर की तरफ देखता है, और उस बच्चे को वहाँ पर खड़ा हुआ देखता है, और मनी मन सोचता है, कि उसकी किसमत कितनी अच्छी है, कितने बड़े घर में रह रहे हैं, कि ह घर के अंदर इतनी बड़ी lawn क्यो नहीं है, इतने सारे knocker क्यो नहीं है, इतने अच्छे कपड़े क्यो नहीं है, इतने सारे toys क्यो नहीं है, अब किसकी किसमत अच्छी है, किसकी बुरी है, पकड़ो इस चीज को जहा मैं जा रहा हूँ, ध्यान से देखो, ध्यान से देखो, दोनों की अच्छी है और दोनों की बुरी है जिस वक्त हम अन चीजों की तरफ देखते हैं जो हमारे पास में नहीं है और हम जाहते हैं तो हमारी किसमत बुरी होती है और जब आप उन चीजों की तरफ देखते हैं जो हमारे पास में है उस moment में हमारी किस्मत अच्छी होती है ये पल-पल का खेल है एक-एक सेकिंड में किस्मत बदल रही है और किसकी वज़े से बदल रही है इसकी जड़ क्या है हमारे अपने ही desires हमारे अंदर जो desires शुपे होए है वो है सारी कि सारी जड़ तो अगर हमें अपने desires को बदलना आ जाए तो क्या होगा किस्मत बदल जाएगी अब मैं आपको एक real life example देता हूं उसके लिए मुझे एक volunteer चाहिए है यहां पर stage पर जिसका किसी लड़की के साथ या किसी लड़के के साथ में बहुत सीरियस अफेर चल रहा है और यहां पर आगर करके वो थोड़ा बहुत शेयर करें में उनको प्रॉब्लम ना हो कौन आना चाहेगा आप आना चाहेंगे आज़ो क्या नाम है आपका अगस्टेन तो आपका लड़की के साथ आफेर है लड़के के साथ है यार हस्टे और यह पूछ लेना ठीक रहता है तो ऑगस्टेन कितने टाइम से चल रहा है अपका अफेर साड़े तीन साल से तो आप इमाजिन करो सिर्फ इमाजिन करना है रियालिटी नहीं है कि कल वो आपको दुम कर देती है इमाजिन करो दुनिया में कुछ भी हो सकता है तो आप से बेटर कोई मिल जाए उनको वो सकता है मैं दोनों के बीच में आ जाओ हाँ तो वो आपकी अच्छी किस्मत होगी या बुरी किस्मत होगी सोच के बोलना यह यह वीडियो देखनें यह बाद नो सच में डंप कर दें आप यह बोलों में जो बोलों मैं कुछ नहीं बोलें बताओ अब अराम सोच लो अगर अगर वो किसी और के लिए इनको कल डंप कर दे मतलब के छोड़ दे यह इनकी अच्छी किस्मत है या बुरी किस्मत है मैं बस इतना सा पूछ रहा हूँ आप लोग मत बोलो आपको कोई डंप नहीं कर रहा है इंको कर रहा है इंको पोलने दो हां बताओ सब्सक्राइब अच्छी किश्मत है भाई यह तो गया आपकी गल्फंड है आपर? अभी नहीं है ना? मैं बताता हूँ जब वापच जाएंगा तो क्या होगा? मैं बताता हूँ अगर मुझसे इतनी ही प्रॉब्लम है तो मुझे छोड़ क्यो नहीं तेंटे प्रॉब्लम है जब जोड़ है अच्छी थोड़ है अच्छाय गया अच्छाय गया ब़्लम है यह तो विस इतनी पेटर आप्शेंट मेरे लिए ले लिए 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 वे शहीद हुआ और रिज़न्स बताओ अच्छी किस्मत के भी और बुरी किस्मत के भी मैं यहांपर क्या कर रहा हूँ देखो ध्यान से देखना जहां इनका ध्यान गया पॉजिटिव की तरफ किस्मत अच्छी हो गई जहां ध्यान गया नेगेटिव के उपर कि अम मैं क्या करूँगा, साड़े तीन साल से हम साथ में थे, मैं एकदम से अलग हो गया, तो यह अंदर से तूट जाएंगे, अंदर से तूट जाएंगे, बिखर जाएंगे पूरी तरीके से, देवदास बन जाएंगे, शुरू हो जाएंगे, डेली, लवली लवली, होता ह होता है लोहों के साथ में तो यह है एक एक एक्स्ट्रीम दूसरी एक्स्ट्रीम क्या है जैसे आपने इस situation की positive side को देखा आप क्या हो रहे हो अंदर से कम्जोर हो हो strong हो रहे हो strong होते चले जा रहे हो देखो life में कभी भी यह मत सुचना मुझे सिर्फ positive देखनी है positive भी देखो negative भी देखो लेकिन choose करो positive को यह करना है तो आपने negative point नहीं बताया अभी तक मतलब उनसे अलग होने का कोई negative point नहीं है अच्छा कोई chance ही नहीं है बहुत बढ़िया let's give a big hand for him यह जो funda भी मैंने discuss किया आप लोग के साथ मैं के situation की हम negative साइड भी देख सकते है positive साइड भी इसी same funday को आप कहीं पर भी लगागा अपने उपर लगाओ हर इंसान के अंदर इस पूरी दुनिया में कुछ strengths होती है कुछ weaknesses होती है क्या कोई एक भी ऐसा इंसान है इस auditorium में या auditorium छोड़ो पूरी दुनिया में जिसके अंदर strengths तो हो हो तो अहरं साद के अंदर strengths भी है और weaknesses भी है तो जब भी हमारा ध्यान अपनी strengths की तरव होता है तो अमारी किस्मत अच्छी होती है और जब भी हमारा ध्यान अपनी weaknesses की तरफ होता है तो हमारी किस्मत पुरी होती है आस्मान में एक पंची उड़ रहा है जब तक वो उड़ रहा है मज़े से तब तक कोई प्राब्लम नहीं है क्योंकि वो उसका base nature है उसने मचली को पानी में तेरते होए देखा और वो मचली बनने की कोशिश कर रहा है उसका मन कर रहा है कि हाई मैं पानी में तेर क्यों नहीं पारा मैं इसके जैसा क्यों नहीं हूँ और मचली भी उसको देखकर कि यही सोच रही है कि मैं उड़ क्यों नहीं पारी जिस आदमी को देख तरके आप सोच रहे हो ना किसी 50 साल के आदमी को कि यार क्या लाइफ है बिजनस क्लास में ट्रेवल कर रहा है बड़िया से बड़िया गाडियां है इतना बड़ा बिजनस है इतना ये है इतना वो है वो पता है क्या सोच रहा है उस समय आपको देख करके अगर आपकी एज है मेभी 20-25 साल आप एक स्टूडेंट हो आपको देख करके वो मनी मन सोच रहा है कि काश मेरे सर पे भी ये बाल होते है कि काश मेरे अंदर भी इतनी एनर्जी होती इतना excitement होता जो इसके अंदर है काश मेरे भी ऐसे दोस्त होते हैं काश मेरी भी ऐसी life होती है काश मैं वापिस से उस time में चला जाओ जब भी वो ऐसा कुछ सोच रहा है तो इसकी किस्मत खराब है अब उसने ध्यान दिया कि मेरे पास में क्या है business है तो इस business को पुर साथ किरो पूरे passion के साथ करो यू इंप्लॉई है उनके बारे में वारे में और इस दुनिया के बारे में सोच ओ इस क्लाइंट्स के बारे में सोचँ जाना नहीं है मरना नहीं है पर कि कुछ कांट्रिब्यूट करना है कि अगर आप आए हो इस दुनिया में बहुत लोग उच्छे पुछते दिश्टी का मकसद क्या है यही मकसद है भाई आप इस दुनिया में आए हो अगर आपने किसी एक भी इंसान की लाइफ थोड़ी सी बेटर बनादी ना, थोड़ी सी, आपकी वज़से किसी के face पर थोड़ी सी smile आ गई, किसी की भीजिर सी खुशी आ गई, तो समझ जाओ आपकी जिन्दीकी का मकसद पूरा हो, इसके अलावा कुछ नहीं है, कितने लोग married हैं यहाँ पर married है अब देखो कितना असान है यह चीज समझना कि जहां आपने अपनी वाइफ की बुराईयां देखने शुरू करी बुराईयां है उसके अंदर है है या नहीं है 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 सब के अंदर है और पता नहीं कितनी है पता नहीं कितनी है जहां आपका ध्यान अपनी वाइफ की बुराईयों की तरफ गया आपकी किसमत फूट गई लोग समझ नहीं पारे खेल को लोग समझ नहीं पारे वो पते क्या सोच रहे हैं कि अगर मैं उस सामने वाले बंदे की तारीफ करूँगा या उसकी अच्छाईयों का देखूँगा तो उसमें उसका फाइदा है समझो बारी की से समझो आप उस पे एहसान नहीं कर रहे हैं उसकी अच्छाईयों देख करके आप अपनी किस्मत को अच्छा कर रहे हो उसकी अच्छाईयों देख करके उसकी अच्छाई देखने से उसकी किस्मत तो बाद में अच्छी होगी पहले आपकी खुद की किस्मत अच्छी होगी समझो आपकी जिंदगी में छोई सी खुशी आएंगी, आपको अच्छा लगेगा आप रिलाक्स हो जाओगे, आपके अंदर से गुस्सा निकल जाएगा आप शान्त हो जाओगे, आप खुशी से unlimited है, अब चोईस आपकी है, कि कब तक negative देखना है मैं आपको यह नहीं गह रहा है कि आप positive देखो, मैं को नहीं होता हूँ बोलने वाला हूँ, मुझे क्या फर्क पढ़ता है मुझे क्या फर्क पढ़ता है, आप देखो ना negative देखो, बस मैं आपको reality बता रहो, reality क्या है कि अगर आपने एक साल तक किसी दूसरे इंसान की negative qualities को देखा किसी situation की negative side को देखा, अपनी weaknesses को देखा, अपने failures को देखते रहे, और उसकी positive side को नहीं देखा, तो जब तक भी आप देखोगे, एक साल तक दो साल तक, दस साल तक की आप पूरी की पूरी जिंदगी, तब तक आपकी किस्मत फूटी हुई है बिकार है किस्मत खराब है, अपने अंदर जाग करके देख लेना आपको समझ आ जाएगा और जहां एक सेकिंड लगेगा आपको एक सेकिंड, दस साल बाद भाद जाग गए एकदम से मेरी वीडियो देखी और आपको एक खेल समझ आ गया अच्छा, इसका मतलब मेरी किसमत भार किसी सिचुएशन पर डिपेंड नहीं कर रही मेरे अपने नजरिये पर डिपेंड कर रही है तो मैं क्यों ना बदलू अपने नजरिये को, मैं बदल रहा हूँ मैं बदल रहा हूँ अपने नजरिये को मैं कोई जानवर नहीं हूँ, मैं इंसान हूँ, मैं चॉइस ले सकता हूँ दुनिया की कोई ताकत मुझे ही चूज़ करने से नहीं रोख सकती कि मैं देखूँगा इसकी positive side को, इस situation की, दुनिया देखती है negative को देखने दो, मैंने positive choose किया, तो 10 साल तक आपकी किस्मत खराब थी, एक second में आपकी किस्मत अच्छी होगे, एक second में, आपकी किस्मत, सिर्फ और सिर्फ आपके अपने हाथ में, जिस वक्त उन चीजों की है, तो हमारी किस्मत पुरी होती है, और जब आप उन चीजों की तरफ देखते हैं, जो हमारे पास में है, उस movement में हमारी किस्मत अच्छी होती है, ये पल-पल का खेल है, आस्मान में एक पंच्छी ऊड़ रहा है, उसने मचली को पानी में तहरते होए देखा और वो मचली और मचली उस को देखकरके है, की और क्यों की आई पार करें और मैं इसके जैसा क्यों नहीं हूँ,ूझ समाल्य नहीं पा रहे हैं, तो उसमें इससी नहीं आप पार जो ह्पति किस्मत अच्छी होगा, और आपने एक साल तक अपने फेलियर्स को देखते रहें, और उसकी positive साइड को नहीं देखा तब तक किस्मत खराब है और जहां दस साल बाद आप जाब रहें कोई खेल समझ आ गया अच्छा इसका मतलब मेरी किस्मत भार किसी सिटुएशन में डिपेंड नहीं कर रही है तो मैं जोना बदो अपने नजर यह को मैं बदल रहा हूँ तो दस साल तक आपकी किस्मत खराब थी एक सेकिंड में आपकी किस्मत अच्छी होगी तो जब भी हमारा ध्यान अपनी स्ट्रेंज की तरफ होता है तो हमारी किस्मत अच्छी होती है और जब भी हमारा ध्यान अप झाल झाल